आप सभी का स्वागत है Ravizone Farming Leader में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज हम देखेंगे Balwaan कंपनी का पावर रीपर, जो फसल को काटता है धड़ाधड़। तो चलिए देखते हैं। भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ravizone Farming Leader में। सामने से जो किसान भाई हमें देख रहे हैं कैमरे की नज़र से, उन्हें पहले अपना एक छोटा सा परिचय दें।
नमस्कार सर, नमस्कार किसान भाइयों। मेरा नाम गर्वित है, मैं जयपुर से हूँ, Balwan agri power tools company से। हम सर पिछले 4 सालों से लगातार किसान भाइयों की सेवा के लिए जो है नई नई मशीनें लेके आ रहे हैं आधुनिक, और उनकी सेवा के लिए काम कर रहे हैं।
जी। तो आज सर हम कौन सी मशीनरी के बारे में अपने किसान भाइयों को जानकारी देने वाले हैं, जरा उसके बारे में आप बताइए थोड़ा सा।
सर आज हम जिस मशीन की बात करेंगे वो है हमारा ये पावर रीपर, जो सारी जो अपनी खड़ी फसलें होती हैं उनकी सबकी कटाई ये करता है।
जी।
तो आज हम इस पावर रीपर के बारे में बात करेंगे।
तो जैसा आपने कहा कि खड़ी फसलें, तो ये कौन कौन सी फसलें काटने में सक्षम है?
जी सर, इससे आप घुटने से ऊपर हाइट की और 5-6 फीट हाइट तक की जो भी अपनी सारी फसलें, गेहूं हैं, जौ, ज्वार, सोयाबीन, मेहंदी, हरा चारा या फिर 5-6 फीट हाइट तक का बाजरा हो गया, गन्ना, बाजरी, इन सारी फसलों की आप इससे आराम से कटाई कर सकते हैं।
हाँ, रिजका वगैरह, ऐसे बरसिंग वगैरह। जी
सर देखिए, हमारा जो पावर रीपर है ये 2 मॉडल में आता है।
जी,
एक इसमें डीजल इंजन में आता है, दूसरा इसके अंदर पेट्रोल इंजन के आता है। सबसे पहले मैं आपको जो है बात करते हैं सबसे पहले हम इस पेट्रोल वाले इंजन के बारे में।
ठीक है। पेट्रोल इंजन की।
मैं इस रीपर की शुरुआत सर यहाँ से करता हूँ। इसके अंदर ये जो गियर और ये जो इसके लीवर वगैरह के जो सारी चीज़ आप देख रहे हैं ये बिल्कुल हैवी दी गई है। इसके अंदर जो वेल्डिंग होती है सर, ये देखिए आयरन बॉडी है तो इसमें वेल्डिंग का भी बहुत अहम रोल है, तो इसकी वेल्डिंग इसकी हर एक जगह से बिल्कुल मजबूत दी गई है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इसके सारे जो केबल्स वगैरह हैं ये भी इसमें हैवी केबल्स इसमें दी गई हैं। इसके अलावा हम आगे बात करें इसके इंजन की, तो सर इसमें होंडा कंपनी का 5 HP का इंजन दिया हुआ है जी।
अच्छा, 5 हॉर्स पावर।
1 साल की हम इसकी वारंटी देते हैं और इसका जो पेट्रोल की खपत है वो 1 घंटे में मात्र 700 ml इसकी पेट्रोल की खपत है। इस इंजन के बाद में हम आगे बात करें इसके टायर की, तो सर इसमें हम 1 फीट के लगभग कार की जैसे आप इसमें देख रहे हैं 1 फीट के इसमें टायर हैं TVS company के। ये भी बढ़िया मजबूत जो है इसमें टायर हैं।
अच्छा,
आप इसको किसान भाई किसी भी तरीके के खेत में लेके जा सकते हैं। इसको आप अगर पानी में भी उतारते हैं, मान लीजिए आप धान की कटाई कर रहे हैं, वहाँ पे हल्की गीली चिकनी मिट्टी होती है, तो उसके अंदर भी ये जो है स्लिप जी, उससे स्लिप वगैरह नहीं होता है।
हाँ, इसमें जो गुड्डियां हैं उससे ये स्लिप नहीं करेगा।
इसके अलावा हम आगे जी आप इसको एक तरीके का मिनी ट्रैक्टर बोल सकते हैं।
ट्रैक्टर स्टाइल टायर हैं वो
इसमें हर एक चीज़ उसी हिसाब से मजबूत दी गई है ताकि किसान भाई को किसी भी तरीके की कोई समस्या इसमें नहीं आए। इसके अलावा हम इसमें आगे बात करें तो इसमें बेल्ट्स वगैरह जो दिए गए हैं वो भी इसमें काफ़ी हैवी बेल्ट दिए हुए हैं। ये जो प्लास्टिक के जो इसमें जो है लक्स लगाए हुए हैं ये भी काफ़ी हैवी इसके अंदर लक्स लगाए हुए हैं। फ्रंट साइड में अगर हम बात करें इसकी ब्लेड्स की तो यहाँ पे इसमें TCT blades दिए गए हैं। यहाँ पे नॉर्मल ब्लेड नहीं है, TCT blades इसके अंदर दिए हुए हैं। इन ब्लेड की खासियत सर ये है, हर एक ब्लेड आपस में एक दूसरे से अलग अलग है। अगर मान लीजिए कोई चलाते टाइम कोई कंकर पत्थर की वजह से एक ब्लेड भी खराब हो जाता है तो आपको पूरा सेट इसमें चेंज करने की जरूरत नहीं है, आप एक ब्लेड भी इसमें सेपरेटली चेंज कर सकते हैं। ये हुआ सर अपना पेट्रोल वाला मॉडल।
पेट्रोल वाला। अब अगर बात करें कि ये एक घंटे में कितना पेट्रोल लेता है और कितनी जो है इसकी काम करने की क्षमता है।
सर काम कम करने की जो क्षमता है मेरे डीजल और पेट्रोल दोनों ही मॉडल्स की लगभग सेम है।
जी।
आप इन दोनों मशीन से मिनिमम से मिनिमम 8 से 10 घंटे भी अगर आप इसको चलाते हैं तो 15 से 20 बीघा तक की कटाई आप आराम से कर सकते हैं। बाकी कुछ किसान भाई तो इसको 25 बीघा तक भी जो है ले जाते हैं। और रही बात इसमें पेट्रोल या डीजल की खपत की, तो एक घंटे में मात्र 700 ml ये पेट्रोल या डीजल की खपत करता है, चाहे आप दोनों ही मॉडल में अगर आप देखें।
अच्छा, दोनों ही मॉडल में। जी।
और इसमें मैं आपको डीजल इंजन में हम इसमें थोड़ा सा जो है चेंजेस हैं, थोड़ा सा हैवी मॉडल आता है डीजल, इसमें भी मैं आपको इसकी कुछ खासियत बता देता हूँ। इसमें हमने ग्रीव्स कंपनी का जो है ये 5 HP का इंजन दिया हुआ है।
जी।
ये वही इंजन है जो ऑटो वगैरह के अंदर काम में लिया जाता है। ऑटो की जैसा ही पावरफुल इसके अंदर भी इंजन लगाया हुआ है। इसमें भी आपको 1 साल की पूरी इसकी वारंटी मिलेगी। इसके अंदर भी TVS के ही हमने टायर दिए गए हैं। इसके टायर की सर मैं आपको एक खास बात और बता दूं, इसके टायर हम अपनी जगह से थोड़ा सा शिफ्ट भी कर जो है कर सकते हैं। जैसे ये वाला मॉडल आप देखेंगे, इसमें हमने टायर यहाँ की जगह शिफ्ट करके यहाँ लगाया हुआ है, थोड़ा हटा के लगाया हुआ है, ताकि उबड़ खाबड़ खेत अगर अपना होता है तो ये रीपर को डगमगाने नहीं देता, रीपर को बैलेंस्ड रखता है।
हाँ, थोड़ा हटा के लगाया हुआ है। जी। अच्छा।
इस वजह से इसके टायर हम आपस में थोड़ा सा इससे दूर भी कर सकते हैं।
जी।
इसमें टायर भी जो है वही TVS company के हैं। ये वाला हमारा जो रीपर है सर, ये जो है इसमें 3 बेल्ट आते हैं, ये 3 बेल्ट ड्राइव हमारा ये रीपर रहता है। इसकी वजह से 5-6 फीट हाइट तक की जो अपनी फसलें हैं, या आप इसमें मक्का और बाजरा भी ले सकते हैं, उनकी भी कटाई आराम से जो है आसानी से कर सकता है। बाकी तकरीबन 220 किलो जो है ये लोहे का बना हुआ है
अच्छा, जो इसके अंदर प्रॉपर वेट है।
जी। ये टोटल अगर आप इसमें देखेंगे तो हमारा डीजल वाला जो इंजन रीपर है ये 220 किलो लोहे का बना हुआ है और पेट्रोल वाला जो मॉडल है ये तकरीबन 180 किलो इसका वेट है। टोटल मेड इन इंडिया, पूरी तरीके से भारत में बना हुआ ये जो है हमारा पावर रीपर है।
दूसरा, अगर इसमें कोई खराबी हो जाए या कोई दिक्कत आ जाए तो किसान भाई कहाँ इसे ठीक कराएगा या क्या कैसे होगा ये?
सर देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं, टोटल लोहे की बनी हुई मशीन है, इसमें किसी भी तरीके की कोई समस्या नहीं आती है।
जी।
इंजन जो हम इसमें यूज़ कर रहे हैं, एक होंडा कंपनी का है, दूसरा ग्रीव्स कंपनी का है। इसमें भी आपको कभी भी कोई शिकायत नहीं आएगी, बिल्कुल total rough and tough machine है, आप इसको आराम से काम में ले सकते हैं।
जी
बाकी फिर भी अगर इसमें कोई छोटी मोटी खराबी आ जाती है तो सर इतना तो जो है आधा इंजीनियर तो अपने किसान भाई खुद ही होते हैं, अपने ट्रैक्टर की छोटी मोटी सर्विसिंग वो कर लेते हैं। उसी तरीके से इन इंजन की सर्विसिंग वो आराम से कर सकते हैं। सारे स्पेयर पार्ट्स मेरे पास में अवेलेबल हैं, आप मुझसे कोई सा भी स्पेयर पार्ट मंगा सकते हैं।
हाँ, अगर कोई
और बाकी इसके जो छोटे मोटे और मेन स्पेयर पार्ट्स हैं वो किसी भी ट्रैक्टर की या हार्डवेयर की दुकान पे आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं।
सर जो अगर आपको ये ऑर्डर करे या कहाँ कॉल करे, किस जगह बात करे अगर ये मंगवानी है तो?
सर देखिए, मशीन अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो जो स्क्रीन पर नंबर जो चल रहे हैं अभी, आप कोई भी किसान भाई उस नंबर पे कॉल करके इस मशीन की जानकारी संपूर्ण ले सकता है, इस मशीन को बुक करवा सकता है। या फिर भारत में अभी हमारे 4 ऑफिसेज हैं। एक हमारा हेड ऑफिस है जो जयपुर राजस्थान में है, इसके अलावा Bhopal मध्य प्रदेश में हमारा एक ऑफिस है, Lucknow उत्तर प्रदेश में हमारा एक ऑफिस है और Mandi हिमाचल प्रदेश में हमारा ऑफिस है।
जी।
आप हमारे किसी भी ऑफिस में जाके इस मशीन की संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं और अपनी मशीन बुक करा के उसको प्राप्त कर सकते हैं।
दूसरा, अगर नहीं वहाँ पहुँच रहे हैं तो वो जो है कॉल करके भी मंगा सकते हैं इसे या नहीं?
जी अगर कोई नहीं पहुंच पा रहा है तो आप हमें फ़ोन करके अपनी मशीन बुक करवा सकते हैं, हमें पेमेंट कर सकते हैं। हम जिस भी ट्रांसपोर्ट से आप बोलेंगे, आप चाहते हैं भाई मशीन जोड़ के हम पिकअप से भेजें तो पिकअप से भेज देंगे, आप चाहते हैं नज़दीकी ट्रांसपोर्ट से भेजें तो हम इसको पैक करके आपके नज़दीकी ट्रांसपोर्ट में भेज देंगे, वहाँ से आप मशीन जो है प्राप्त कर सकते हैं।
तो गर्वित जी, ये जो आपका रीपर है इस पे जो है सरकार का कोई उपक्रम है जिसमें सब्सिडी वगैरह किसान भाई को दी जा रही है, ऐसा कोई प्रोसीजर है?
सर हमारे जो पावर रीपर हैं दोनों ही मॉडल, ये सरकारी मान्यता प्राप्त पावर रीपर हैं।
जी।
इसकी टेस्टिंग रिपोर्ट हमारे पास में उपलब्ध है। हमारी किसी भी शाखा से चारों स्टेट में अगर आप मशीन बुक कराते हैं तो आपको सरकार से की तरफ से जो 40% सब्सिडी का अनुदान राशि है वो आपको मिल जाएगी और 40% सब्सिडी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं।
तो गर्वित जी, आपने ये रीपर के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी और इतना अच्छे से बताया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर। नमस्कार किसान भाइयों।
तो किसान साथियों, ये जो बलवान कंपनी का पावर रीपर है, इसकी फ्यूल कंजप्शन है ओनली एक घंटे में 700 ग्राम, लेकिन आप इससे एक दिन में 20 से 25 बीघे अपनी फसल काट सकते हैं। तो इस बार अपने गेहूं इससे काटिए और देखिए और लाभ उठाइए। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone farming leader से।